दोस्तों welcome technical Israr YouTube channel. दोस्तों इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं YouTube पे Video Upload karne ka sahi tarika क्या है, वो भी 2022 में। आपको बता दूं कि दोस्तों YouTube की जो एल्गोरिदम है वो बार-बार चेंज होती रहती है। ऐसे में दोस्तों अब काफी सारे तरीके बदल गए हैं। कई सारे लोग वीडियोस अपलोड करते हैं गलत तरीके से, उसके बाद वो बोलते हैं कि भाई मेरी वीडियोस रैंक नहीं हो रही है। कई बार बोलते हैं कि भाई मेरी वीडियोस पे Views नहीं आ रहे हैं। तो इस वीडियो में आपको सही और बेस्ट तरीका बताने वाला हूं। साथ ही साथ आपको बता दूं दोस्तों कि कई सारे Video Upload करते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हो ये है यहाँ पे YouTube, इससे Video Upload करते हैं जो कि कभी नहीं करने चाहिए। ऐसे में दोस्तों कई सारे यूट्यूबर होते हैं, उनके पास Laptop पीसी नहीं होता और उसके बाद वो अपने Mobile का इस्तेमाल करते हैं और वीडियोस को अपलोड करते हैं। जनरली मैं भी अपने Mobile से वीडियोस को अपलोड करता हूं, बट कई सारे लोग मिस्टेक करते हैं कि जब वो YouTube app से ही वीडियो को अपलोड करते हैं। तो दोस्तों आगे इस वीडियो में यही बताऊंगा कि भाई YouTube app से वीडियो को अपलोड नहीं करना चाहिए, उसके क्या रीजन है, और तो फिर अगर Mobile से ही करे तो उसका दूसरा तरीका क्या है। पर उससे पहले एक बात आपको बताना चाहूंगा कि मैंने कुछ वीडियोस अपलोड करी है जो कि बेसिक्स वीडियो होती है। अगर आप एक बिगिनर है तो ये वीडियोस आप देख सकते हो। इसमें आपको बताया मैंने कैसे अपने YouTube channel का लोगो बना सकते हैं, कैसे चैनल का आर्ट बना सकते हैं और कैसे अपने YouTube channel को क्रिएट कर सकते हैं, किन किन बातों का आपको ध्यान रखना है, साथ ही साथ अपने YouTube channel को स्टार्टिंग में ही कैसे कस्टमाइज करना है। और इस वीडियो में तो मैं आपको बताऊंगा ही कि वीडियो को अपलोड करने का सही तरीका क्या है। तो जब कोई भी नया यूट्यूबर YouTube पे आता है, सबसे पहले जो वीडियोस अपलोड करता है वो YouTube app से करता है। इससे नहीं करना चाहिए। इसके दो तीन रीजन है जो नहीं करने चाहिए। पहला रीजन यह है कि जब भी आप अपनी वीडियोस को यहाँ पे अपलोड करोगे तो थोड़ा सा जो साइज है वो कम हो जाएगा, यानी कि जो आपकी क्वालिटी है वो यहाँ पे कम हो जाती है। दूसरा रीजन यह है कि यहाँ पे आप सही से टाइटल नहीं लिख पाते, डिस्क्रिप्शन सही नहीं लिख पाते और ऐसे में जो टैग्स है वो भी प्रॉपर नहीं लगा पाते। तो इसलिए यहाँ पे कई सारे जो फीचर है वो आपको नहीं मिलते। आपको यहाँ पे एक पॉइंट और बताना चाहूंगा कि जब भी आपको अपनी वीडियोस को अपलोड करना है, सबसे पहले आपको सारे टैग्स लिखने हैं, डिस्क्रिप्शन लिखना है और यहाँ पे टैग्स लिखने हैं। आगे इस वीडियो में आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने गूगल क्रोम पे जाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये है गूगल क्रोम, इसको मैं यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। उसके बाद ऊपर की तरफ जाना है, यहाँ पे थ्री डॉट्स आपको दिखाई दे रहे होंगे, इस पे क्लिक करना है आपको। जैसे दोस्तों यहाँ पे क्लिक करेगा तो आपको यहाँ पे डेस्कटॉप मोड हो जाएगा, यानी कि यहाँ पे अब आपका जो Mobile है वो ऐसे यहाँ पे ओपन हो चुका है, जैसे एग्जांपल के तौर पे आपका जो सिस्टम होता है उस पे ओपन होता है। उसके बाद इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको लिखना है स्टूडियो डॉट यूट्यूब डॉट कॉम। जैसे आप क्लिक करोगे तो भाई आपके पास यहाँ पे ओपन हो जाएगा आपके YouTube की स्टूडियो। आपको बताना चाहता हूं कि यहां से भी आप वीडियोस को अपलोड कर सकते हैं। जनरली दोस्तों जब भी मैं अपने वीडियोस को अपलोड करता हूं और Mobile से करता हूं तो यही प्रोसेस करता हूं। यहां पे क्रिएट का ऑप्शन है, इस पे आपको क्लिक करोगे और अपलोड वीडियो पे क्लिक करोगे तो यहां पे जो आपका इंटरफेस है वो इस तरह का ओपन हो जाएगा। अगर यही सेम प्रोसेस आप अपने Laptop पे या पीसी पे करना चाहोगे तब भी इसी तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। तो अभी के लिए लेके चलता हूं आपको पीसी की स्क्रीन पे। तो यहाँ पे भी दोस्तों सेम इंटरफेस आपके सामने ओपन हो रहा है। तो यहाँ पे अगर हम वीडियोस को अपलोड करते हैं तो यहाँ पे आपको क्लिक करना पड़ेगा, अपलोड पे क्लिक करना पड़ेगा, या फिर आप क्रिएट पे भी क्लिक कर सकते हो। दोनों ऑप्शंस यहाँ पे है और अपलोड वीडियोस पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। जिस तरह का इंटरफेस यहाँ पे दिखाई दे रहा है सेम इंटरफेस आपके मोबाइल पे भी दिखाई दे रहा होगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे दो तरीके हैं Video Upload करने के। या तो आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपकी वीडियोस कहाँ पे रखी है उसको यहाँ पे चूज कर सकते हो। दूसरा कि अगर यहाँ से नहीं करना चाहते हो, सेलेक्ट फाइल पे क्लिक करोगे तब भी यहाँ पे आपकी कहाँ वीडियो रखी है वो यहाँ से आप चूज कर सकते हो। पर दोस्तों आप यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप भी कर सकते हो। ड्रैग एंड ड्रॉप कैसे करेंगे, यहाँ से ये वीडियो आपको पकड़नी है और उसके नीचे जाके आपको यहाँ पे छोड़ देना है। कोई भी तरीका है आप उसको अपना सकते हैं। उसके बाद दोस्तों कई सारे लोग यहीं पे मिस्टेक करते हैं, वो मैं आपको बताना चाहता हूं कि यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस है, डिटेल है, वीडियो एलिमेंट्स है, चेक्स है यहाँ पे और विजिबिलिटी भी है। दोस्तों जब कभी भी हम वीडियोस को अपलोड करते हैं तो जो टाइटल है ये काफ़ी ज़्यादा मैटर करता है और यही आपकी वीडियो को ज़्यादा रैंक करता है। तो इसलिए जो भी टाइटल आप यहाँ पे लिखोगे वो आपको सही से एसईओ करके लिखना है। कहने का मतलब है अगर ये वीडियो यहाँ how to upload video on YouTube correctly in 2022, यानी कि 2022 में Video Upload करने का सही तरीका, ठीक है। तो अगर यही मैं यहाँ पे उठा के और गूगल पे जाता हूँ और यहाँ पे सर्च करता हूँ तो आप देख सकते हो कि यहाँ पे भी ये आ चुका है और रैंक नंबर वन पे कर रहा है। तो आपको बताना चाहूंगा कि यहाँ पे और भी लिख सकते हो, जैसे यहाँ पे लिख सकते हो। दूसरा सेंटेंस मैंने यहाँ पे लिखा है मोबाइल से Video Upload करने का सही तरीका। तो ये आप देख सकते हो दोस्तों, यहाँ पे जो भी लिखना है वो काफी अच्छे से आपको लिखना है। उसके बाद यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में जाना है। डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आपको यहाँ पे एक चीज लिखनी है। कैसे लिखनी है, आपको इसी को सीधा यहाँ पे कॉपी पेस्ट करना है और यहाँ से ऐसे भी कर सकते हो आप, इसको आगे ले जा सकते हो और इसको यहाँ पे पीछे ले जा सकते हो। उसके बाद यहाँ पे कवर टॉपिक आपको डालना है। कवर टॉपिक आपको कैसे लेना है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे आपको क्लिक करना है, कवर टॉपिक यहाँ पे डाल सकते हैं। यहाँ पे लिख सकते हैं how to video upload on YouTube, ठीक है, इन टू टू टू। और दूसरा पॉइंट भी आप यहाँ पे बना सकते हैं, ठीक है, Video Upload करने का सही तरीका ऐसे भी लिख सकते हैं। ये लाइन भी लिख सकते हैं how to upload video on YouTube from mobile, ये भी लिख सकते हैं यहाँ पे how to upload video on YouTube. ये आपको बता दूं कि यहाँ पे 10 से 12 टैग्स आप डाल सकते हो और साथ में ये भी टैग्स डाल सकते हैं how to upload video on YouTube channel first time. और उसके बाद दोस्तों आपको हैशटैग भी लिखना है। हैशटैग के लिए यहाँ पे लिख सकते हैं जैसे भाई Video Upload, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरह से दोस्तों हैशटैग भी लिख सकते हैं। साथ में दोस्तों आप अपने टेलीग्राम का चैनल भी डाल सकते हैं और Copyright Disclaimer भी डाल सकते हैं यहाँ पे। और उसके बाद भाई ईमेल आईडी भी डाल सकते हैं और अपने सोशल लिंक जरूर से डालें। दोस्तों सोशल लिंक डालना बहुत जरूरी है, जिससे कि आपको कोई भी बंदा यहाँ पे करना चाहता है कॉन्टैक्ट और भाई या फिर आपको ईमेल भेजना चाहता है कोई स्पॉन्सरशिप वाला, वो भी यहाँ पे आपको करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, अपलोड थंबनेल पे क्लिक करना है। एग्जांपल के लिए थंबनेल मैं यहाँ पे लगा रहा हूँ, वैसे ये थंबनेल इसका नहीं है फिर भी मैं लगा रहा हूँ। और साथ में आपके यहाँ पे प्ले भी है, अगर आपके पास प्ले लिस्ट नहीं है तो भी आप यहाँ पे बना सकते हो न्यू प्ले लिस्ट में जाके, तो यहाँ पे डाल सकते हो न्यू टिप्स, ठीक है। तो आप इजीली यहाँ पे बना सकते हो। उसके बाद यहाँ पे पब्लिकली क्रिएट पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे सेलेक्ट करके डन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे ऑडियंस है, आपके जो वीडियोस है वो मेड फॉर किड्स है या नहीं, तो हमारी तो मेड फॉर किड्स नहीं है, कोपा में नहीं आता। उसके बाद नीचे है क्या आपकी इस वीडियो की प्रमोटेड है, कह सकते हैं कि भाई स्पॉन्सर वीडियो है या नहीं। तो अगर स्पॉन्सर वीडियो है आपकी तो यहाँ पे अपने व्यूवर के लिए आ, मतलब ट्रस्ट बनाने के लिए आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो, जिससे कि आपके व्यूअर को पता चल जाएगा कि भैया हाँ ये स्पॉन्सर वीडियोस है और बिल्कुल सही है। उसके बाद ऑटोमेटिक चैप्टर भी यहाँ पे है और उसके बाद यहाँ पे टैग्स लिखना काफ़ी जरूरी है। तो टैग्स भी दोस्तों मैंने यहाँ पे डाल दिए है, आप भी इस तरह से टैग्स यहाँ पे बना सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको ज़्यादा खास कुछ करना नहीं है, आपको अपनी कैटेगरीज का ध्यान रखना है, आपका चैनल किस कैटेगरीज का है, और उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। और दोस्तों आप देख सकते हो यह है मोनेटाइजेशन का ऑप्शंस और यह है ad suitability, video elements, checks, visibility, पूरी बात बताऊंगा आपको। यहाँ पे है मोनेटाइजेशन का, यहाँ पे ऑन करना है आपको, अगर मोनेटाइज आपका चैनल है तो डन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद टाइप्स ऑफ एड्स भी है, ये सारे एड्स आपको यहाँ पे टिक करना है इन पे, हालांकि बाय डिफॉल्ट टिक ही होता है। उसके बाद यहाँ पे है दोस्तों बिफोर वीडियोस, ड्यूरिंग वीडियोस और आफ्टर वीडियोस। ये एक्चुअली में प्री रोल, मिड रोल और यहाँ पे पोस्ट रोल। इसका मतलब है कि आपकी वीडियो अगर आठ मिनट से ज़्यादा की है तो यहाँ पे आप बीच में भी अपनी वीडियोस के जो एड्स है उसके पॉइंट भी यहाँ पे बना सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे दोस्तों नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे एड सुटेबिलिटी, इसका मतलब है कि भाई आपकी जो वीडियोस है वो क्या एडवर्टाइजर फ्रेंडली है। तो यहाँ पे ये पूछता है भाई आपकी वीडियो में क्या दिक्कत है, अडल्ट कंटेंट तो नहीं है, वॉल्यूशन तो नहीं है, शोकिंग तो नहीं है, हार्मफुल डेंजर्स तो नहीं है। अगर आपको है यहाँ पे तो बता देना चाहिए, नहीं तो फिर आपको दिक्कत हो सकती है। और यहाँ पे लिखा है नन ऑफ these above, अगर आपकी वीडियो में कोई भी परेशानी नहीं है तो आपको इस तरह से यहाँ पे नन ऑफ these above पे क्लिक करना है। उसके बाद सबमिट रेटिंग पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो थोड़ा सा ये टाइम ले रहा है और ओके, तो यहाँ पे अब पहुंच चुके हैं हम, वीडियो एलिमेंट ऑलरेडी हो चुका है। उसके बाद चेक कह रहा है, तो यहाँ पे हमें नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही तो दोस्तों यहाँ पे आ चुके हैं वीडियो एलिमेंट्स पे। तो वीडियोस एलिमेंट्स क्या होता है, एक्चुअली में आपको सब टाइटल डालना है तो यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा और उस वीडियोस के नीचे आप क्या क्या लिखना चाहते हो, क्या क्या बोलना चाहते हो वो इजीली यहाँ पे लिख सकते हो। बट मैं कभी भी अपने वीडियोस में सब टाइटल नहीं डालता। उसके बाद ऐड एंड स्क्रीन भी है। तो एंड स्क्रीन लगाने के दो तरीके हैं, एक तो इंपोर्ट फ्रॉम वीडियोस आप लगा सकते हो और जो भी वीडियोस आपने यहाँ पे बनाई होगी, ठीक है, तो यहाँ पे अगर मैं एग्जांपल के तौर पे इस वीडियोस की बात करूँ तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और क्लिक करते ही यहाँ पे मैंने दो वीडियोस को यहाँ पे लगा रखा है। आप देख सकते हो ये वीडियोस मैंने यहाँ लगा रखा है, ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएंगी। अगर आप यहाँ पे नहीं करना चाहते तो मैं यहाँ से इसको डिस्कार्ड कर देता हूँ या फिर इसको यहाँ से मैं डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। डिस्कार्ड करूँगा तो यहाँ पे हम आ जाएंगे। तो आप चाहो तो मैनुअली भी कर सकते हो। यहाँ पे जाने के बाद में यहाँ पे आपको क्लिक करना है, एलिमेंट्स पे क्लिक करना है और यहाँ पे वीडियोस पे क्लिक करना है और इसको यहाँ पे सेट कर देना है। कौन सी वीडियो आपको कहाँ रखनी है, वैसे भी आपको बता दूं कि दोस्तों यहाँ पे चूज स्पेसिफिक डिवाइस पे मैंने क्लिक कर दिया है और यहाँ पे ये वीडियोस आपको लगानी है। उसके बाद दूसरी वीडियो अगर आप लगाना चाहते हो उसको सेट कर लीजिए थोड़ा और एलिमेंट पे जाइए और यहाँ पे वीडियोस पे जाइए, ये दूसरी यहाँ पे वीडियोस आ चुकी है। उसके बाद चूज स्पेसिफिक वीडियो भी आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये मैंने एक वीडियोस और यहाँ पे लगा दी तो और इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पे एडजस्ट कर लेता हूँ। वैसे आपको बताऊंगा कि कुछ दिन के बाद एक वीडियोस और आएगी जो कि टैग्स के ऊपर होगी, ठीक है। टैग्स आपको प्रॉपर कहाँ से लेना चाहिए। अब दोस्तों आपके दिमाग में आ रहा होगा कि भाई हम यहाँ पे एंड स्क्रीन में वीडियोस क्यों लगाते हैं, क्योंकि दोस्तों अगर कोई वीडियो इस वीडियो पे लैंड करेगा और बाद में देखेगा तो उसको और वीडियोस भी दिखा देखने को मिलेगी। आपको बता दूं यहाँ पे आप मोस्ट रिसेंटली अपलोड भी लगा सकते हैं, बेस्ट फॉर व्यूअर के लिए भी आप लगा सकते हो। तो यहाँ पे सेव पे मैं क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे ऐड कार्ड है, ऐड कार्ड पे क्लिक करोगे तो आपको अपने वीडियोस को थोड़ा गैप करना है यहाँ पे और वीडियोस पे क्लिक करना है। आप चाहो तो कोई भी वीडियो ले सकते हैं या अगर आप किसी और की वीडियोस लगाना चाहते हैं वो भी लगा सकते हैं। तो अभी के लिए मैं वीडियो लगा देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ, ऐड पे मैं जाता हूँ, वीडियोज़ पे मैं जाता हूँ और उसके बाद ये वीडियोज़ भी मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो दो वीडियोज़ यहाँ पे लग चुकी है। सेव पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे दोस्तों लिखा है नो इश्यू फाउंड, यानी कि कॉपीराइट भी नहीं है आपकी और यहाँ पे जो एड्स ऑन your rating आपकी सही हो चुकी है। उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते ही दोस्तों आपको कई सारे ऑप्शंस मिलेंगे। प्राइवेट का ऑप्शंस मिलेगा आपको, यहाँ पे अनलिस्टेड का मिलेगा, पब्लिक का मिलेगा। जल्दी जल्दी से मैं आपको बता देता हूँ कि अगर यहाँ पे आप करते हो प्राइवेट, इसका मतलब ये है कि भाई आपकी वीडियो प्राइवेट मोड में अपलोड हो जाएगी। अगर आप अनलिस्टेड मोड में चाहते हो, कई बार ऐसा होता है कि भाई आपको स्पॉन्सरशिप मिलती है और आपको अप्रूवल के लिए किसी को लिंक सेंड करना पड़ता है, तो यहाँ पे अनलिस्टेड में यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद इसका जिस वीडियो का लिंक आप किसी से भी शेयर करोगे सिर्फ वही बंदा यहाँ पे देख सकता है। उसके बाद यहाँ पे पब्लिक पे भी है, अगर आप पब्लिक पे क्लिक करोगे और पब्लिश पे यहाँ पे क्लिक कर दोगे, इसका मतलब है कि आपकी अभी अभी वीडियो जो है रिलीज हो जाएगी, यानी कि पब्लिश हो जाएगी। अगर यहाँ पे क्लिक करते हो तो आपको यहाँ पे दोस्तों इंस्टेंट प्रीमियर भी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। और पब्लिश पे क्लिक करोगे तो यानी कि आपकी वीडियो ऐसे जाएगी जिस तरह से लाइव स्ट्रीम होती है, इस तरह से आपको यहाँ पे प्रीमियर मिलेगा। उसके बाद आप वीडियोस को शेड्यूल भी कर सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे ये वीडियो मैं अभी पब्लिश नहीं करना चाहता और ये वीडियो 31 तारीख में मैं करना चाहता हूँ, ठीक है।
रात सुबह के, रात के नहीं, सुबह के मैं यहाँ पे करना चाहता हूँ दस बजे, ठीक है। और यहाँ पे शेड्यूल पे क्लिक करूँगा तो ये वीडियो शेड्यूल हो जाएगी। अगर मैं शेड्यूल के साथ करना चाहता हूँ प्रीमियर, तो प्रीमियर भी कर सकते हैं, ठीक है, वो मैंने आपको बता दूं। हालांकि मैं आपको बता देता हूं कि जब कभी मैं Video Upload करता हूं तो मैं अनलिस्टेड मोड पे करता हूं, इससे कि मेरे कॉपीराइट क्लेम वगैरह मुझे पता चल जाता है कि भाई आया है या नहीं आया है। तो यहाँ पे सेव पे आपको क्लिक कर देना है। सेव पे क्लिक करते ही तो आपकी जो वीडियोज़ है वो यहाँ पे बिल्कुल रेडी हो चुकी है। और कई सारे लोग क्या करते हैं दोस्तों, कई सारे लोग क्या करते हैं, बड़ी ही जल्दी अपनी वीडियो को पब्लिश करते हैं। तो जब तक यहाँ पे आपका जो मोनेटाइजेशन है वो ऑन यहाँ पे अगर दिखा रहा है तो इसका मतलब है कि आपकी वीडियो यहाँ पे अब कंप्लीट हो चुकी है। अगर यहाँ पे आप एडिट एडिट पे जाओगे तो आपको बताऊंगा कि कई बार वीडियोस में गलती हो जाती है, तो इस एडिटर का इस्तेमाल कैसे करते हैं, आपकी वीडियो का पार्ट किस तरह से निकाल सकते हैं। और अगर आपको कुछ चेंज करना है टाइटल में, डिस्क्रिप्शन में, और यहाँ पे प्ले लिस्ट में आपको कुछ चेंज करना है तो वो कर सकते हैं। और नीचे की तरफ जाओगे थंबनेल चेंज कर सकते हैं, यहाँ पे क्लिक करोगे और यहाँ पे चेंज का ऑप्शन भी है, डाउनलोड का भी है, ठीक है। तो सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे बता दी है। उसके बाद आपको यहाँ पे ईजिली सेव कर लेना है। तो दोस्तों समझाने की बात है कि कभी भी आपको अपनी वीडियो YouTube ऐप से अपलोड नहीं करनी चाहिए, क्योंकि आपके जो टैग्स होते हैं, आपके जो टाइटल होते हैं, आपका जो एसईओ होता है, जो एल्गोरिदम होता है, वो उसमें सेट हो जाती है जाके आपकी वीडियो। अगर आपकी वीडियो सही से रैंक हो जाएगी और सही से आपकी वीडियो के जो टैग्स है वो एसईओ के अंदर फिट हो जाएंगे, तो ऐसे में आपकी जो वीडियोस है वो रैंक हो सकती है। अगर रैंक हो गई तो Views आएंगे, और Views आएंगे तो भाई आपके सब्सक्राइबर भी बढ़ेंगे, सब्सक्राइबर बढ़ेंगे, Views आएंगे तो भाई आपकी जो अर्निंग है वो भी बढ़ेगी। यही सेम प्रोसेस आपको अपने गूगल क्रोम से, मोबाइल से करना है डेस्कटॉप मोड में जाके। ऐसे भी कुछ दिन के बाद मैं Video Upload करूंगा YouTube टैग्स आपको किस तरह से लगाने हैं 2022 में। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।